नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस एनालिसिस वीडियो में। आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सेल के ऊपर, steel authority of India limited. इसके चार्ट पे हम लोग देखने वाले हैं, प्योरली टेक्निकल एनालिसिस करने वाले हैं, जो किस लेवल तक ये स्टॉक जो है आपको नीचे आ सकता है, कहाँ हम लोगों को फ्रेश बाइंग करनी चाहिए, या फिर जिन लोगों के पास ऊपर के लेवल से है या फिर नीचे के लेवल से जिन लोगों ने आपको बाई किया है उनका आगे के लिए क्या प्लान होना चाहिए। तो हम लोग सभी चीजों को चार्ट पे डिस्कशन करेंगे, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो हम लोग वीकली चार्ट पे आ गए हैं, सेल का वीकली चार्ट हम लोगों के सामने खुला हुआ है और ये वीक भी आपको एंड हो चुका है, इसलिए हम लोग वीकली चार्ट से ही स्टार्ट करते हैं। अगर वीकली चार्ट पे हम लोग बात करेंगे तो आपको 150 के लेवल से स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पे 40% तक डाउन हो चुका है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपको एक अच्छा जो है आपको क्लियरली स्टॉक ऊपर के लेवल से कंटिन्यू धीरे धीरे स्लोली स्लोली ये आपको नीचे की ओर जो है आ रहा है। तो अब यहाँ पे आपको क्या प्लान होना चाहिए, जो लोग भी ऊपर के लेवल से आपको बाइंग किए हैं उन लोगों के लिए क्या होना चाहिए, कहाँ पे फ्रेश बाइंग हम लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे इमीडिएट प्राइस के पास आपको ये एक अपने सपोर्ट जोन के पास आ चुका है। अगर देखेंगे तो इससे पहले आपको ब्रेकआउट हुआ था इसी लेवल पे 75 के लेवल पे आपको एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ था और ब्रेकआउट होने के बाद आपको यहीं पे कंसोलिडेट किया और स्टॉक जो है आपको ऊपर की साइड यहाँ पे निकल गया। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो 75 टू 90 ये आपको एक अच्छा सपोर्ट जोन है इस स्टॉक के लिए। यहाँ पे जो है स्टॉक आपको इससे पहले भी इस लेवल के अराउंड एक अच्छा टाइम स्पेंड किया था। टाइम स्पेंड करने के बाद आपको यहाँ पे ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद एक अच्छा यहाँ से जो है ऑलमोस्ट आपको 100% का मूवमेंट देखने को मिला। 75 से 150 तक का मूवमेंट आपको क्लियर वन वे यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद से अगर देखेंगे तो स्टॉक आपको क्लियरली नीचे की साइड डाउन ट्रेंड में है। यहाँ पे आपको एक अच्छा डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो रहा है और साथ ही साथ आपको रिट्रेसमेंट ऑलमोस्ट जो है आपको इस स्टॉक में कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो सपोर्ट के लेवल पे, अगर यहाँ पे इस लेवल पे देखेंगे तो सपोर्ट के लेवल पे आपको एक पिन बार टाइप का कैंडल इस वीक में आपको फॉर्म हुआ है। अब यहाँ से स्लो एंड स्टडी आपको इस सपोर्ट से सपोर्ट लेके स्टॉक जो है बाउंस कर सकता है, लेकिन अभी यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं हुआ है। अगर यहाँ पे नेक्स्ट वीक में आपको एक अच्छा तेजी आता है या स्टॉक आपको 100 के लेवल के ऊपर निकलता है तो आपको यहाँ पे आने वाले दिनों में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है।
तो सपोर्ट लेवल पे या तो थोड़ा टाइम ये स्पेंड कर सकता है, कंसोलिडेट कर सकता है, उसके बाद आपको ये ऊपर की ओर निकल सकता है, या फिर यहाँ पे आपको इमीडिएटली नेक्स्ट वीक में एक अच्छा कैंडल बना के भी निकल सकता है। मेटल सेक्टर में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है आपको कंटिन्यू, तो इस स्टॉक में भी एक अच्छा तेजी आपको हो सकता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे तो फ्रेश पोजीशन जो लोग भी यहाँ पे बनाना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीक में अगर यहाँ पे एक अच्छा मूवमेंट होता है तो यहाँ पे फ्रेश पोजीशन जो है बनाने के लिए हम लोग देख सकते हैं। एक अच्छे लेवल पे है, ऊपर के लेवल से टॉप से अगर बात करेंगे तो 40% का ऑलमोस्ट करेक्शन हो चुका है, तो एक हेल्दी करेक्शन भी हो चुका है और मार्केट भी अब धीरे-धीरे आपको स्टेबलाइज हो रहा है। जो भी आपको रसिया और यूक्रेन का न्यूज़ था उससे आपको कहीं ना कहीं एक स्टेबिलिटी की ओर मार्केट भी बढ़ रहा है। यहाँ पे अनसर्टेनिटी धीरे-धीरे अनफोल्ड हो रही है, तो इसी वजह से जो है आपको एक बहुत ही अच्छे लेवल पे है ये स्टॉक। नेक्स्ट वीक में अगर यहाँ पे एक अच्छा तेजी बनता है तो हम लोग 100 के लेवल के ऊपर यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए देख सकते हैं। जो लोग भी ऊपर के लेवल से आपको पोजीशन बना के रखे हैं वो लोग यहाँ पे जो है अगर क्वांटिटी ऐड करना चाहे तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अपने पोजीशन को एज it is hold करके रख सकते हैं। नीचे के लेवल से जितने भी लोगों ने यहाँ पे आपको बाई किया होगा वो लोग ऑलरेडी यहाँ पे अच्छे प्रॉफिट में हैं, तो उन लोगों को यहाँ पे सोचने की जरूरत नहीं है। अब अगर हम लोग दूसरे स्टॉक की बात करें तो दूसरा स्टॉक है आपको pfc पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। ये एक आपको गवर्नमेंट की एनबीएफसी कंपनी है जो कि पावर कंपनियों को फाइनेंशियली असिस्ट, असिस्ट करती है। ये स्टॉक में भी ऊपर के लेवल से अगर देखेंगे तो एक बहुत ही अच्छा करेक्शन हो चुका है, मोर देन 30% का करेक्शन यहाँ पे भी आपको हो चुका है। 154 के हाई से अभी करंटली स्टॉक जो है 108 के लेवल पे यहाँ पे आज आपको क्लोज हुआ है और यहाँ पे आज जो है छह रुपए का डिविडेंड भी स्टॉक ने आपको दिया है। 25 फरवरी आपको यहाँ पे डेट था और ये डिविडेंड यहाँ पे जो है आज क्रेडिट हो जाएगा। तो अगर इस स्टॉक की भी हम लोग बात करें तो ये स्टॉक भी आपको बहुत ही अच्छे लेवल पे है। यहाँ पे एक वीकली सपोर्ट जोन है, इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर देखेंगे तो 104 टू 110 यहाँ पे आपको मल्टीपल टाइम इससे पहले यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक किया था, एक अच्छा डाउनफॉल हुआ, फिर इसी लेवल से रेसिस्टेंस लिया, यहाँ पे आपको ब्रेक करने के बाद ऊपर के साइड अगर गया तो यहाँ पे आपको फिर से रिटेस्ट किया, उसके बाद आपको 150 का हाई लगाया, वापस से इसी लेवल पे है। इस स्टॉक में भी आप जो है यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको वेट करना चाहिए, इसलिए क्योंकि अभी ये अपने सपोर्ट जोन को हिट किया है। अगर नेक्स्ट वीक में यहाँ पे आपको सपोर्ट जोन को रेस्पेक्ट करता है और ऊपर की साइड निकलता है तो ही यहाँ पे पोजीशन बनाना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे जो है ये भी हो सकता है जो ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे की साइड मूवमेंट कर दे। तो इसलिए अभी यहाँ पे इमीडिएटली आपको पोजीशन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि अगर इस वीक का कैंडल देखेंगे तो बहुत ही अच्छा एक जो है आपको बियरिश कैंडल बना है। तो यहाँ पे अब हम लोगों को वेट करना चाहिए जो ये अपने स्विंग लो को रिस्पेक्ट करता है या फिर आपको इसको ब्रेक कर देता है। अगर यहाँ पे ब्रेक होता है तो फिर उसके बाद जो है स्टॉक में एक अच्छा गिरावट देखने को मिल सकता है। स्टॉक फिर से आपको 70-80 रुपीज पे ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे स्टॉक आपको कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद ऊपर की साइड निकलता है तो 120 के लेवल के ऊपर एक अच्छा पोजीशन बनाया जा सकता है और ऊपर की साइड में आपको 150 160 का लेवल देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक भी एक बहुत ही अच्छे लेवल पे है। जो लोग भी फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं वो लोग यहाँ पे भी वेट करेंगे, एक अच्छे लेवल पे जरूर है, लेकिन यहाँ पे हम लोगों को देखना है जो ये सपोर्ट पे आपको सपोर्ट लेता है या फिर सपोर्ट को ब्रेक करता है। तो यहाँ पे भी आपको वेट करना है, नेक्स्ट वीक में एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, साथ ही साथ सेल के अंदर भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सभी लेवल्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।